आदरवे सम्मान के योग मुझरग नौजवान सात्य पिर्थवी का सिंगार माता बहन भगवान सरूप छोटे छोटे बच्चे सक्ती म्यूजिक की तरप से लेकर के आ रहे हैं जेवर जुपा रहीमपुर चांट पुल के पास जुपा गाम की अमर गाथा सुनाएंगे रिशी पाल नागर प्रेम भगत की अमर गाथा हरी दरोगा जी के पड़दादा चौधरी गिर्धारी जी गिर्धारी जी के तीन वेटे थे जेराम, दयाराम और बयाराम जेराम जी के तीन लड़के प्रेम सिंग, सौम सिंग और सरूपा प्रेमियों 31 जन्वरी 2024 दस बज के 20 मिनट पे प्रेम सिंग का सुरगवास गाम जुपा में हो गया अपनी धरम पत्नी शांती देवी की गोद में आखरी साज राधे राधे बोल करके आखरी सासली सातियों इस भक्त परिवार में प्रेम सिंग के पांच बेटे हैं बड़े भक्त हरी करोगा भक्त भजनलाल देवीलाल बंसीलाल पूरी चौधर भगजी के घर में राधारानी ने दी है और वो भक्त परिवार जिसमें दो बेटी हैं संत्रा और समंत्रा पोत्वे पोत्री 200 आदमी का परिवार 98 में साल की एड में सातियों भक्त प्रेम जी अपने परिवार को छोड़ करके गए हैं आगे बताएंगे किस तरीका से पंड़ सेर सिंग्जी ने उनकी अमर गाथा में सरदांजली में चार लाइन लिखी हैं किस तरह से क्या बात लिखिये बला आएए सुनते हैं 31 तारी की बुद्धवार था जब खड़ी कसूती आई 10 बज के 20 मिनट ली पकड़ सुरकी राही 33 तारी की बुद्धवार था जब खड़ी कसूती आई 10 बज के 30 मिनट ली पकड़ सुरकी राही 33 तारी की बुद्धवार था पाच भूत माच भूती के बंदाने होगे न्यारे न्यारे ता सिदरी हुई भेले चनने काम छोड दिया चारे आसा त्रस्ना दोर हुई जबे सुक्समजी बदारे 25 पाच भेहतर के आनंद चोटे सारे इडा प्रिंग्ला दो नाडी इडा प्रिंग्ला जो नाडी जो नाडी जो ना तो हे से पाई दस बज के दिश मिनेट ली पकड़ सुरकी राही 31 तारी के बुद्वार था से पाच फॢ़ से ऐडिक सारे आंच भॉब going जि बुद्वाइं खानदान का पेटा था कदे पुल के दाग लगाया ना सत पुरुस यात मा सच्ची पुरा किसी कचाया ना हर दमनीत कमाने में ठी ठाली बैठ के खाया ना उस इस वर की माया का बेद किसी ने पाया ना तूटी की पूटी ना मिलती मिर दूखी नहीं दवाई दस बन के वीश मिनेट ली पकड सुरकी राही इकत्रिस तारिक बुद्वार था मौनी का नीतू पोती हमें लाड लाडाया करता रेनू पिर यंका नू रोली हमें प्यार जताया करता खुसी पिंकी नू बोली हमें नू समझाया करता साधना नीरज धजन संग खाना खाया करेता पेटी संतरास मंतराने रोरो आग्सु जाई तस बजिके वीश मिनेट ली पकड सुरकी राही इकत्रिस तारिक बुद्वार था तस बजिके बुद्वार थाई पिता की सुनके हरी दरोगा ने भारी सोग मनाया हंसराज संतरास दीपक ने सबको भौन घुमाया भजनलाल का नहा संतुयस उन्वे ने समझाया परदान देभी समय सिंग में फिर सबको बतलाया सती श्यानती पत्नी के संग राधे मुख में आई तस बज के बीस मिनटली पकड सुरकी राही इकत्स्तारिक बुद्वार था सूराज गुरुपाल भीवी पाल जबे नवज पकड को हो वे थे प्रज मोहनियस पोते दोना खडे खडे रो वे थे रिंकु खिलूरा चिंदर भटी जंग चांखी जो वे थे तया सुरेस बबा तेरे उपरे सुख निद्रा सो वे थे मुनेश रमेश कमलेश बाबा मारी को ना पार वसाई दस बज के वीश मिनट ली पकड सूर की राही पंद महीना जनवरी का कर दो दो भाबा मेहर चंद बिजेंदर सत्ता ने काका थगाना प्यारा राजा ने ओबिया सोक बोले अच्छा किया गुजारा जग बीर जगत का मल उधा में का था बबा प्यारा सत्त अत्म प्रें भगत की काम वोल रासारा काजीपुर में बेटों ने मंतिर पे धजा फेराई तस बज के बीश बिनेट ली पेकड सूर की राही इक अतिस्तारी के गुद्वार था जे अर मैंने बिजंदर चांट से पंचों के संग आए महसे जीशरिया परिकास देक सब हरसाए सर पंच बल बीर कुरवाडी इंदर दलालाए किसन लाल टेक राम संग नगेंगर चोधुरियाए हारेंदर बज रंगे रामने सेवा सर पेठाई तस बज के दिस मिनट ली पकड सूर की राही कतिस्तारी के गुद्वार था मामा बले बलाए पीर रिष्टेदार याजी कठा सब परिवार हुया मिसी रोटी मखन खोवा कितना जय जयकार हुया उनकी आत्मा को मिले शैनती सबका उनको प्यार हुया आगे कलम कापना करती गुरु सेर सिंगला चार हुया रिषी पाल को प्यार हुया तो भर रंकत में गाई दस बजिके बीश मिनटली पकण सुरकी राही इकत्रिस्तारी की बुद्वार था जब खड़ी कसूत्ती आई दस बजिके बीश मिनटली पकण सुरकी राही इकत्रिस्तारी की बुद्वार था जब खड़ी कसूत्ती आई